Learning statistics by doing, or you may call data analytics, or you may call quantitative methods for social sciences and humanities, or you can name it any uh, basic statistics, inferential statistics. तो हम इस कोर्स में एक बुक फॉलो करने जा रहे हैं ओपन इंट्रो स्टेटिस्टिक्स। ये फ्रीली अवेलेबल बुक है, आप इसको फ्रीली डाउनलोड कर सकते हैं। आपको सारे का सारा स्टफ यहाँ पे मिल जाएगा। अगर आपको यूट्यूब वीडियोस चाहिए तो आपको यूट्यूब वीडियोस भी, भी मिल जाएंगी इसकी। अगर आपको स्लाइड्स चाहिए तो आपको इसकी स्लाइड्स भी चैप्टर वाइज मिल जाएंगी। अगर आपको लैब्स चाहिए तो इसकी लैब्स भी आपको मिल जाएंगी और इन लैब्स को आप कर सकते हैं आर के थ्रू, स्टेटा के थ्रू, टाइडीवर्स के थ्रू, जमोवी के थ्रू, सैस के थ्रू। तो बेसिकली हम जो है वो मेनली फोकस करेंगे स्टेटा, जमोवी एंड आर टाइडीवर्स। तो आप अपनी मर्जी से देख लीजिएगा किस तरह से करना है और कुछ और बहुत सारी चीज़ें। और ये बुक जो है फॉलो की जाती है शिकागो, यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो में, हार्वर्ड में और बहुत सारी जगहों पे फॉर टीचिंग दिस कोर्स। तो आप ये देख लें, हार्वर्ड कोर्स की कोर्स आउटलाइन है जिसमें उसने जो है वो ओपन इंट्रो स्टैट्स की, ये open intro chapter one, open intro chapter two, ये देखिए O I means open intro, तो ये चैप्टर सेवन और तो हम इसको स्टेप बाय स्टेप इस कोर्स में करने जा रहे हैं। तो let's see, let's start with introduction to data. ठीक है जी, सबसे पहले हम कुछ बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट समझने की कोशिश करते हैं। उन कॉन्सेप्ट्स में से पहली चीज जो होती है वो होती है control group and treatment group. तो पहला केस स्टडी हमारे पास जो आ रहा है वो आ रहा है कि जी हम जो है वो अगर ये हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है कि हम ये देखना चाहते हैं कि एक कॉग्निटिव बिहेवियर थेरापी जो है वो क्या क्रोनिक फटीग सिंड्रोम के लिए इफेक्टिव है या नहीं है। तो क्रोनिक फटीग सिंड्रोम कह लें कि एक ऐसी थकावट, एक ऐसी परमानेंट आपको टायर्डनेस फील करना कि इवन आपकी स्लीप साइकिल और ये सारा कुछ नॉर्मल हो फिर भी यू फील टायर्ड। तो अब उसमें जो है वो 142 पेशेंट्स रिक्रूट हुए, जिसमें से 60 जो है वो पेशेंट्स जो है वो एंटर हुए स्टडी में और बाद में उसमें से भी सेवन पेशेंट्स जो है वो ड्रॉप हो जाएंगे। तो बेसिकली अब हमें इसको दो ग्रुप्स में डिवाइड कर लेना है। एक आपके पास जो है वो ट्रीटमेंट ग्रुप वो होगा जिसको हम थेरापी दे रहे हैं और कंट्रोल ग्रुप वो होगा जिसको हम कुछ भी नहीं दे रहे। कोई हम उनको कह रहे हैं कि जी आप जो है वो अब बस ठीक है एज इट इज। तो अब बेसिकली जैसे आपने ये जो है वो कोविड में वैक्सीनेशन ट्रायल्स हुए तो उन वैक्सीनेशन ट्रायल्स में क्या था कि कुछ लोगों को प्लेसिबो दे दिया जाता था, मींस पानी वाला इंजेक्शन, ऐसे ही जस्ट एक न्यूट्रल सा इंजेक्शन दे दिया जाता था, और कुछ लोगों को वैक्सीनेशन दी जाती थी। उसके बाद वो डेटा लेके उसको जो है वो फिर हम देखेंगे blind, single blind, double blind experiments, तो वो डेटा जो है वो डी कोड करके उसको देखा जाता था कि जिनको वैक्सीनेशन दी उनको कोविड होने के क्या चांसेस हुए और जिनको वैक्सीनेशन नहीं दी उनको कोविड होने के क्या चांसेस हुए। तो यहाँ पे हमारे पास दो किस्म के ग्रुप्स हैं। एक ग्रुप को हमने कॉग्निटिव बिहेवियर थेरापी दी है, दूसरे को हमने कॉग्निटिव बिहेवियर थेरापी नहीं की। तो हम देखते हैं कि इससे हमारे तो हम अब इन दोनों ग्रुप्स का देखते हैं कि ट्रीटमेंट ग्रुप और कंट्रोल ग्रुप का क्या रिजल्ट्स आए। तो हमने जब इनको जो है वो ग्रुप्स में डिवाइड किया तो सेवन पेशेंट्स जो है वो और ड्रॉप हो गए, तीन ट्रीटमेंट ग्रुप से और फोर कंट्रोल ग्रुप से। तो ये जो ड्रॉप होना है, ये जो प्रोसेस होता है इसको हम कहते हैं इट्रीशन हो गई, आपका सैंपल साइज कम रह गया। अब आप देखें तो ट्रीटमेंट ग्रुप जिनको कॉग्निटिव थेरेपी की उसमें से 19 लोग कहते हैं, 19 लोग कहते हैं आउट ऑफ 27 कि दे दे गॉट दे गॉट उनको कुछ जो है वो आराम आ गया। तो और कंट्रोल ग्रुप में से पांच लोग कहते हैं 26 में से। तो ये 19 आउट ऑफ 27 70 परसेंट लोगों को गुड आउटकम आई उन लोगों को जिनको कॉग्निटिव थेरापी की, और जिन लोगों को जो है वो नहीं की उनमें से 19 परसेंट आई। तो इसका मतलब ट्रीटमेंट देना और ट्रीटमेंट ना देने में जो फर्क आया है ये रफली 50 परसेंट है। ये बहुत बड़ा फर्क है, लेकिन अभी हम इस वक्त इस पे बहुत ज़्यादा बात नहीं करेंगे। हमें लगेगा ये कि ये एक रियल डिफरेंस है। तो हम ये जो है वो फर्ज करें एक कॉइन को टॉस करते हैं तो 50 हेड्स और 50 टेल नहीं आते, वो हो सकता है 48 हेड्स 40 52 टेल्स आ जाएं, 56 हेड्स आ जाएं, 44 टेल्स आ जाएं। तो अब क्या हम कह दें कि वो जो है कॉइन फेयर नहीं है? तो एक बाई चांस डिफरेंस होता है, तो वो डिफरेंस जो 56 और 44 आ रहा है, 52 और 48 आ रहा है, फिर 49 और 51 आ रहा है, तो 50 से डिफरेंट तो है बट नॉट वेरी डिफरेंट। तो वो हम कहेंगे कि ये जस्ट एक बाई चांस वेरिएशन है। लेकिन ये जो 70 और 19 का गैप है 51 परसेंट, तो ये काफ़ी बड़ा नज़र आता है। ये शायद बाई चांस नहीं है, ये किसी नेचुरल वेरिएशन की वजह से नज़र नहीं आ, वजह से शायद नहीं है। लेकिन इन चीज़ों को हम जाके चैप्टर सिक्स सेवन में डिटेल में देखेंगे कि क्या चीज़ हो रही है। तो इसका मतलब लग ये रहा है कि ये डिफरेंस क्वाइट लार्ज है, और जब इतना लार्ज है तो ये नेचुरल वेरिएशन नहीं है, दे सीम सम डिफरेंस।
अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या इस स्टडी के रिजल्ट्स को हम दूसरी स्टडी सारे अदर पेशेंट्स के लिए जनरलाइज कर सकते हैं? तो काइंडली आप सोचिए। अब इसमें हम, अब यहाँ से हम बेसिक सीखने की कोशिश कर रहे हैं। अब देखिए ये वॉलंटियर्स थे, जो वॉलंटियर्स होते हैं वो डिफरेंट होते हैं देन जो रेंडमली पिक किए जाते हैं। फिर हम देखेंगे रैंडम सैम्पलिंग क्या होती है और क्या चीज़ें हैं। तो ये जो लोग हैं ये वॉलंटियर्स थे, तो वॉलंटियर्स डिफरेंट होते हैं देन जो लोग रेंडमली पिक किए जाते हैं। तो ये रिजल्ट्स शायद जनरलाइज नहीं किए जा सकते सारी पॉपुलेशन के लिए। तो इसलिए हम इन रिजल्ट्स को जनरलाइज नहीं कर सकते और ये कुछ जो है वो सर्टेन करेक्टरिस्टिक्स रखने वाले लोगों के लिए वैलिड होंगे। डेटा बेसिक्स, अब हम देखते हैं कि डेटा बेसिक्स में क्या-क्या चीजें हैं। तो आप देखिए, तो हमने एक क्लास में डेटा कलेक्ट किया कि आपका जेंडर क्या है, आप इंट्रोवर्ट हैं, एक्सट्रोवर्ट हैं, आपका स्लीप टाइम क्या है, बेड टाइम क्या है, आपने कितने कप चाय पी है, आप इस कोर्स को पढ़ने में कितने डरे हुए हैं, कितने डरे हुए हैं। तो हमने इस सवाल पूछा। जब ये सवाल पूछा तो हमें कुछ रिजल्ट्स मिले। अब देखिए जेंडर ये एक वेरिएबल है। जो नंबर वन स्टूडेंट था उसने कहा जी मेल, उसने कहा एक्सट्रोवर्ट, उसने कहा मैं लेवल थ्री पे फियर फील करता हूं। सेकंड स्टूडेंट जो था वो फीमेल है, उसने कहा जी मैं एक्सट्रोवर्ट हूं, मैं जो है एक्सट्रोवर्ट मींस कि मैं ज़रा खुला डुला, और इंट्रोवर्ट मींस कि मैं जो है वो ज़रा अपनी ज़ात में गुम रहने वाला। ड्रेड, उसने कहा जी मैं ज़रा कम डरी हुई हूँ। फीमेल, एक्सट्रोवर्ट, इंट्रोवर्ट। अच्छा, अब ये हर रो जो है वो एक सिंगल पर्सन के डेटा को शो करती है और ये डेटा इस फॉर्म में जब आ जाता है तो इसको हम कहते हैं डेटा मैट्रिक्स। डेटा मैट्रिक्स। तो बेसिकली ये एक और किसी इंडिविजुअल ऑब्जर्वेशन को देखेंगे तो ये ऑब्जर्वेशन है, ये आपका जेंडर एक वेरिएबल है, ये एक वेरिएबल है, ड्रेड एक वेरिएबल है। अब देखिए तो हम सारे वेरिएबल, कोई भी जो वेरिएबल है इसको दो कैटेगरीज में डिवाइड किया जा सकता है, कैटेगोरिकल और न्यूमेरिकल। कैटेगोरिकल वेरिएबल फर्दर दो कैटेगरीज में डिवाइड होता है, एक होता है ऑर्डिनल, एक होता है रेगुलर कैटेगोरिकल। और न्यूमेरिकल वेरिएबल दो तरह का होता है, एक कंटिन्यूस, एक डिस्क्रीट। अभी हम इन की जो है वो चारों की चारें जो है वो देख लेते हैं।
जेंडर, अब जेंडर में आप सिर्फ दो ही चीजें करेंगे, मेल फीमेल, तो ये कैटेगोरिकल वेरिएबल है और ये कैटेगोरिकल में से भी रेगुलर कैटेगोरिकल है। इसमें सिर्फ आप चीजों के नेम कर सकते हैं, आप चीजों को जस्ट नॉमेनक्लेचर, आप जस्ट उनको एक लिहाज से कह सकते हैं ये इस तरह की है या इस तरह की है, दैट्स इट। तो जेंडर जो है ये कैटेगोरिकल वेरिएबल है। स्लीप, सोचिए जरा, स्लीप किसी ने कहा पांच घंटे, किसी ने कहा सात घंटे, किसी ने पांच शरिया पांच घंटे, किसी ने सात शरिया सात घंटे, तो ये एक लिहाज से न्यूमेरिकल वेरिएबल हो गया। अब चूंकि कोई बंदा पांच घंटे और छह घंटे के दरमियान इन्फिनिट वैल्यूज हैं, कोई पांच घंटे पांच मिनट दस सेकंड सोया, कोई पांच घंटे पांच मिनट पांच सेकंड सोया, कोई, तो इस तरह से ये न्यूमेरिकल है लेकिन कंटिन्यूस है। अब अगर सिर्फ मैंने ये पूछा होता कि कितने घंटे सोए, तो कोई पांच घंटे, कोई छह घंटे, कोई सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तो इन दैट केस ये न्यूमेरिकल होगा और डिस्क्रीट होगा क्योंकि वैल्यूज क्या हो रही हैं, जंप ले रही हैं। पांच घंटे के बाद कितने आवर्स, सिक्स आवर्स, सिक्स के बाद सेवन। लेकिन इस वक्त हमने पूछा है कि जी आपका जो है वो तो किसी ने कहा पांच घंटे दो मिनट पांच घंटे, तो ये इसलिए स्लीप जो है यहाँ पे न्यूमेरिकल है और कंटिन्यूस है। वेल, बेड टाइम के बारे में सोचिए, तो बेड टाइम बेसिकली कैटेगोरिकल और ऑर्डिनल है। हमने कहा जी बारह बजकर पांच मिनट, दस बजकर दस मिनट, ग्यारह बजकर पांच मिनट, तो और जो बंदा पहले सोया बाद में सोया, बस इसको हमने जो है वो कह दिया ऑर्डिनल। लेकिन ये स्लाइड सा कंफ्यूजिंग है, अभी आगे चल के देखते हैं। कंट्रीज, तो मैंने यहाँ पे क्वेश्चन को चेंज कर दिया, कप ऑफ टीज, तो आपने कल और आज में कितने कप ऑफ टी लिए हैं? किसी ने कहा जी दो, किसी ने कहा चार, किसी ने कहा छह, किसी ने कहा आठ, किसी ने कहा सात, किसी ने कहा तीन। तो ये न्यूमेरिकल वेरिएबल है और डिस्क्रीट है। आपने चार कप चाय पी है या पांच पी है या छह पी है या सात है या आठ है, सवा सवा चार नहीं है, सवा पांच नहीं है। इसी तरह से अगर आपने कंट्रीज विजिट की हैं तो आपने चले चाय में तो फिर भी शायद कोई सवा डेढ़ पौने दो वाली चीज हो, लेकिन कंट्रीज विजिट करने में तो या आपने एक कंट्री विजिट किया या दो किए हैं या तीन किए हैं या चार किए हैं, तो ये न्यूमेरिकल एंड डिस्क्रीट है। सोचिए जी जरा, ड्रेड जो है ये कौन सा वेरिएबल है? Is dread a continuous variable? Is it, ये पहले तो बात देखें कि क्या ये न्यूमेरिकल है।
या कैटेगोरिकल है। तो हमने वन से लेके पाँच तक इसकी कैटेगरीज दी हैं तो ये कैटेगोरिकल है। लेकिन आप देखिए तो जो वन है, जो टू है, थ्री है, फोर है, तो ये बेसिकली एक खौफ इस कोर्स में डर का एक लेवल बता रहे हैं। तो ये कैटेगोरिकल है, लेकिन इसमें नेचुरल है one two three four five, तो पाँच वैल्यूज हैं, तो ये ऑर्डर मौजूद है। तो अगर ये ऑर्डर मौजूद होगा तो हम कहेंगे कि ये कैटेगोरिकल एंड आर्डिनल वेरिएबल है। इसको न्यूमेरिकल भी कह सकते हैं one two three four five, लेकिन ये इसको इस वक्त हम ये कहते हैं बहुत डर लगा हुआ है, थोड़ा डर लगा हुआ है, थोड़ा कोई ख़ास नहीं है, बिल्कुल भी नहीं लगा हुआ, डर नहीं लगा हुआ, बिल्कुल भी नहीं लगा हुआ। तो ये पाँच कैटेगरीज हो सकती हैं, excellent, very good, neutral, not good, worse. तो ये बेसिकली इस तरह से कैटेगोरिकल आर्डिनल वेरिएबल है। तो हमने अभी तक की जो बात इसमें की है, एक हमने कहा जी कि एक आपके पास ट्रीटमेंट ग्रुप होता है, एक कंट्रोल ग्रुप होता है। ट्रीटमेंट ग्रुप वो होता है जिस पे आप कोई चीज ऑपरेट करते हैं, आप किसी को मेडिसिन देते हैं, आप किसी को ट्रेनिंग देते हैं, आप किसी को स्टाइपेंड देते हैं, आप किसी को जो है वो एक खास ग्रुप मीटिंग में लेके जाते हैं। और कंट्रोल ग्रुप कौन सा होता है, जो कंपेरेबल ग्रुप होता है, लेकिन उस पर उस तरह की कोई भी जो है वो इंटरवेंशन नहीं की जाती। और दूसरी बात हमने की जी वेरिएबल, वेरिएबल में हमने कहा कि हमारे पास दो तरह के वेरिएबल्स हैं, कैटेगोरिकल वेरिएबल्स हैं, न्यूमेरिकल वेरिएबल्स हैं। कैटेगोरिकल वेरिएबल्स फर्दर जो है वो categories, regular categories, categories but with order. और न्यूमेरिकल में हमने कहा जी एक न्यूमेरिकल कॉन्टिन्यूस है जिसमें एक वैल्यू, एक जो है वो इंटरवल के दरमियान इन्फिनिट वैल्यूज आ सकती हैं। मेरी हाइट जो है वो sixty eight inches, sixty nine inches के दरमियान इन्फिनिट वैल्यूज हो सकती हैं। तो इसी तरह से जो न्यूमेरिकल डिस्क्रीट में क्या होता है कि वैल्यूज डिस्क्रीट जो है वो एट जंप्स टेक प्लेस करती हैं। तो what type of a variable is a telephone area code? तो पाकिस्तान का टेलीफोन एरिया कोड, अफगानिस्तान का टेलीफोन एरिया कोड, बांग्लादेश का टेलीफोन एरिया कोड, इंडिया का टेलीफोन एरिया कोड, श्रीलंका का telephone area code, Nepal, Bhutan, ठीक है जी, ईरान, तो चाइना। तो ये बेसिकली आप देखिए तो ये कोई एरिया कोड एक कोड है, ऐसे जीरो नाइन वन होना और जीरो नाइन टू होना, जीरो नाइन थ्री होना, जीरो एट टू होना, ये कोई खास मीनिंग नहीं रखता। तो इसलिए it should be a categorical variable, regular categorical variable. जी, तो ये स्कैटर प्लॉट पे क्या बात है, स्कैटर प्लॉट को किस तरह से देखना है, इस पे हमारी बात बाद में होगी। Take care.